Hello students, welcome back to Prabha Classes. आज हम एक और Case Law लेकर के आए हैं SUPREME COURT के थ्रू डिसाइडेड। आज का केस है state of Jharkhand versus Shailendra Kumar Rai Pandav Rai 2022 का ये SUPREME COURT का डिसीजन है, जिसमें जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और हिमा कोहली ने कहा है कि two finger test based on patriarchal mindset that sexually active women can't be rape. जिसमें जो जस्टिस हैं उन्होंने कहा कि ये एक पितृसत्तात्मक सोच है कि अगर कोई महिला सेक्सुअली एक्टिव है तो उसका रेप नहीं हो सकता।
देखिए, SUPREME COURT की एक बेंच ने, जिसमें जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और हिमा कोहली थे, उनकी पीठ ने एक रेप के मामले में हाई कोर्ट ने जिस व्यक्ति को कन्विक्टेड किया था उसके कन्विक्शन को कंटिन्यू करते हुए कहा कि उन्हें बहुत ही खेद हो रहा है कि आज के समय में भी ये two finger test किया जा रहा है, जबकि इस two finger test का कोई भी वैज्ञानिक आधार नहीं है। यह बजाय महिलाओं को फिर से पीड़ित और पुनः पीड़ित करने के अलावा और कुछ नहीं कर रहा है, यानी कि instead of re victimize and re traumatize women. आगे कोर्ट ने कहा कि the test is based on an incorrect assumptions that a sexually active woman cannot be raped. Court ने कहा कि जो टेस्ट है ये एक ऐसी गलत धारणा पर आधारित है कि जो महिला सेक्सुअली एक्टिव होती हैं उनका बलात्कार यानी कि रेप नहीं किया जा सकता। इससे आगे इसकी सच्चाई और कुछ भी नहीं है, ये जो two finger test किया जा रहा है। आगे कोर्ट ने यूनियन हेल्थ मिनिस्टर को डायरेक्शन देते हुए कहा कि वो इंश्योर करें कि जो सर्वाइवर्स हैं ऑफ सेक्सुअल असॉल्ट और रेप के are not be subjected to finger test, यानी कि अगर कोई भी यौन उत्पीड़न या बलात्कार के सर्वाइवर हैं तो उनका two finger test नहीं होना चाहिए। कोर्ट ने आगे कहा, Probative value of a woman's testimony does not depend on her sexual history, कि एक महिला की जो गवाही है, गवाही का जो संभावित मूल्य है उसके यौन इतिहास पर निर्भर नहीं करना चाहिए। अगर मैं बताऊं तो ये two finger test होता है, इसका मकसद केवल यह पता लगाना होता है कि महिला के साथ शारीरिक संबंध बने थे कि नहीं। अगर आसानी से टू फिंगर चली जाती है तो वहां पर माना जाता है कि महिला सेक्सुअली एक्टिव है और उसके साथ बलात्कार नहीं हुआ है।
तो ये था आज का हमारा case. Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, जिससे आप बैक टू बैक जो SUPREME COURT के डिसीजंस हैं उनको इन शॉर्ट समझ सकें। And thanks for watching, take care, bye bye.